Nagpur महानगर पालिका के पार्षद व जल प्रदाय समिति के सभापति संदीप गवई के घर पर अज्ञात आरोपियों ने सेंध लगाकर करीब 50 लाख रुपए के जेवरात पर हाथ साफ करने का मामला सामने आया है। बताया जाता है कि चोर तिजोरी सहित जेवरात ले भागे, जिससे पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया है। गिट्टी खदान पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक सेमिनरी हिल्स की मालाबार कॉलोनी में गवई का बंगला है। संदीप गवई का परिवार प्रॉपर्टी और गारमेंट का व्यवसाय करता है। पिछले कुछ दिनों से उनके घर में स्विमिंग पूल का निर्माण कार्य चल रहा है। इसी वजह से मजदूरों का आना जाना लगा था। घर की देखभाल करने के लिए कुछ नौकर भी रखे थे। सत्रह अक्टूबर को गवई अपने परिवार के साथ खरीदारी करने के लिए मुंबई गए थे। मजदूर और नौकर घर पर थे। रात में रखवाली के लिए उनकी साली भी घर पर सोने आती थी। शनिवार को गवई Nagpur लौटे। रविवार को उन्होंने लकड़े की अलमारी खोली। उसके भीतर ही दीवार में तिजोरी लगाई गई थी। तिजोरी गायब देख गवई हक्के बक्के रह गए। उन्होंने घर में मौजूद लोगों से पूछताछ की, लेकिन किसी को भी कुछ जानकारी नहीं थी। तुरंत गवई ने पुलिस को जानकारी दी। गिट्टी खदान पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच आरंभ की है। इस संबंध में गवई ने बताया कि एक कमरे में अलमारी के भीतर ही गोदरेज के सेफ लगाई गई थी। ये तिजोरी ही करीब नब्बे किलो की थी। पूरे परिवार के गहने इसी तिजोरी में रखे जाते थे। परिवार के सभी सदस्य मुंबई गए थे, लेकिन नौकरानी, ड्राइवर और स्विमिंग पूल के काम के लिए आने वाले मजदूरों का ही आना जाना था। उनकी साली रात में घर में सोने आती थी, इसलिए संदेह है कि दिन के समय ही चोरी को अंजाम दिया गया था। पुलिस के साथ गवई का भी मानना है कि किसी करीबी व्यक्ति ने ही वारदात को अंजाम दिया है, जबकि इस पूरे मामले में पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया है। वहीं पुलिस ने आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है।